compound interest में rate फाइंड करना, टाइम फाइंड करना और गुना गुनी पर आधारित सभी क्वेश्चंस पढ़ेंगे हम इस वीडियो में। हमने पिछली वीडियोस में क्या क्या पढ़ लिया है? हमने बेसिक क्वेश्चंस पढ़ लिए हैं compound interest के, सेकंड ईयर का interest, compound interest, principal, amount, difference, और हमने क्या पढ़ लिया भाई, half yearly compound, four months पर compound करने वाले, ठीक है, एट मंथ्स पर compound करने वाले क्वेश्चंस। और क्या पढ़ लिया भाई हमने, हमने इंस्टॉलमेंट्स पढ़ ली हैं, ठीक है। तो हमने इस तरह के क्वेश्चंस compound interest के पढ़ लिए हैं। interest में हमने पिछली वीडियो जो थी उस वीडियो में interest आपके इक्वल भी थी और interest अलग-अलग होने वाले क्वेश्चंस भी थे, दोनों कॉन्सेप्ट बताए थे। इस वीडियो में क्या जानने वाले हम, इस वीडियो में जानने वाले हम rate या टाइम फाइंड करना compound interest में, और उसी तरीके से हम फाइंड करेंगे जिस तरीके से हमने पिछली वीडियोस के क्वेश्चंस सॉल्व किए हैं। साथ के साथ हम अभी और क्या फाइंड करने वाले हैं इस वीडियो में, तो इस वीडियो में हम गुना गुनी पर आधारित जितने भी क्वेश्चंस होते हैं उन्हें भी पढ़ेंगे। तो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel Yogesh Tomar maths पर। चलते हैं सीधे हम अपने पहले क्वेश्चन पर। तो जिन लोगों ने, बस इतना कर लीजिएगा कि जिन लोगों ने अभी पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं, चैनल पर नए हैं और वो वाकई compound interest सीखना चाहते हैं, तो आपको एक ही तरीके से अट्ठानवे प्रतिशत मैंने दावा किया है और मैं उससे ज्यादा, हालांकि 99% मैं सॉल्व, हम सॉल्व कराते हैं उसी तरीके से, लेकिन फिर भी मैं आपसे बोल रहा हूं कि आप एक बार पिछली वीडियोस देखिए, उन वीडियोस को पूरा स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक देखिएगा बिना स्किप किए। बस एक घंटा दे दो मेरे को, कोई सी भी वीडियो देख लीजिएगा मेरी और आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ compound interest एक ही तरीके से सॉल्व होगी, ठीक है। तो सवाल हमारा पहला क्या है भाई, 2500 किस वार्षिक दर से दो वर्ष बाद छत्तीस सौ रुपए हो जाएंगे। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम एक छोटा सा क्वेश्चन समझते हैं। तो हम पिछली वीडियोस में क्या कर रहे थे कि हमने किया था कि 16 होल नंबर टू बाय थ्री परसेंट, ऐसे करके आपका कोई एक परसेंट वैल्यू ले लिया हमने। तो जो ये rate rate of interest दे रखी होती थी, तो हम क्वेश्चन किससे सॉल्व करते थे, रेट से और टाइम से ही क्वेश्चन सॉल्व करते थे। हमारा जो फॉर्मेट बनता था कि हमने इसको क्या पकड़ा, वन अपॉन सिक्स पकड़ा, प्रिंसिपल कितना सिक्स हो गया, अमाउंट कितना हो गया सेवन हो गया। और अगर बात दो साल की होती तो हम क्या करते भाई, यहीं पर हम करते स्क्वायर कर देते, तो ये छत्तीस हो जाता, ये उनचास हो जाता, ऐसा ही कुछ करते। अरे हाँ या ना, दो बार के लिए हम स्क्वायर कर देते। साथ के साथ हम तीन बार अगर होता तो तीन बार के लिए हम क्यूब कर देते, तो बेटा ये दो सौ सोलह और ये तीन सौ तैंतालीस, ऐसा ही कुछ फॉर्मेट बना रहे थे हम।
पिछले हर टाइप के लिए। लेकिन अभी हमें टाइम और रेट दोनों फाइंड करने हैं किसी भी क्वेश्चन में। तो किसी क्वेश्चन में रेट पूछेगा, किसी क्वेश्चन में टाइम पूछेगा, दोनों एक साथ नहीं पूछेगा, ठीक है। लेकिन हम जब फॉर्मेट बनाएंगे ना तो दोनों एक ही साथ होंगे। ये क्या था? ये बेटा प्रिंसिपल और अमाउंट के बीच में रेशियो था। ये फर्स्ट ईयर के प्रिंसिपल और फर्स्ट ईयर के अमाउंट के बीच में था। ये अपने प्रिंसिपल और सेकंड ईयर के अमाउंट के बीच में रेशियो है। ये प्रिंसिपल और थर्ड ईयर के अमाउंट में रेशियो है। ये स्टार्टिंग वाला प्रिंसिपल है, ये फर्स्ट ईयर का अमाउंट रहेगा जो इसके साथ रेशियो बनाएगा, ये सेकंड ईयर का अमाउंट रहेगा जो इसके साथ रेशियो बनाएगा। अगर बात दो साल पर चल रही है तो, अगर तीन साल पर चल रही है तो अमाउंट तीन सौ तैंतालीस हो जाएगा और जो उसके साथ रेशियो बनाएगा। तो ये रेशियो ही तो है प्रिंसिपल और अमाउंट का। तो आप क्या करो कि कोई भी क्वेश्चन दे आपसे रेट और टाइम पूछे, तो अभी आपके पास रेट ऑफ interest थी तो आप सीधे गए। अभी आपको रेट ऑफ interest सपोज करो फाइंड करनी है तो आप उल्टे चले जाइए। अब उल्टे कैसे भाई? तो यहां पर पहले प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो बना लो। क्या बना लो? प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो बना लो। अगर ये फॉर्मेट समझ में आ रहा है, पिछली वीडियोस अगर आपने अच्छे से देखी हैं तो ये बातें अच्छे से समझ में आ रही होंगी, क्योंकि स्क्वायर का मतलब दो बार ब्याज compound करना, क्यूब का मतलब मतलब तीन बार ब्याज compound करना, ठीक है। तो प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो बना लेते हैं भाई हम। तो ये कितना हो जाएगा? पच्चीस सौ, ठीक है। ये कितना हो जाएगा भाई? तो ये छत्तीस सौ। अब रेशियो बनाने के लिए दो जीरो से दो जीरो, ठीक है। अब जैसे ही रेशियो बन जाए तो आपको रेशियो बनते ही क्या नजर आएगा? आपको ऐसे नंबर्स नजर आएंगे बेटा जो नंबर या तो स्क्वायर होंगे या वो नंबर क्यूब होंगे। आपका रेशियो बनते ही वो नंबर होंगे जो या तो स्क्वायर होंगे या क्यूब होंगे, और बस आपको यही देखना है। तो भैया पच्चीस और छत्तीस बताओ क्या है? तो ट्वेंटी फाइव और थर्टी सिक्स दोनों के दोनों स्क्वायर हैं। ये किसका स्क्वायर है? फाइव का। और ये किसका स्क्वायर है? सिक्स का, ठीक है। तो इससे क्या सीखने को मिला कि पावर दो बता रही है कि आपने ब्याज कितनी बार compound किया गया है? दो बार। कितनी बार compound किया है आपने interest? दो बार compound किया है। अगर वार्षिक रूप से किया है, अगर वार्षिक रूप से किया है तो समय हो जाएगा कितना लाला? दो साल, ठीक है। और अगर छमाही रूप से किया है, छमाही संयोजित किया है, हाफ ईयरली compound किया है, तो मुझे बताओ भाई अगर मैं छह महीने पर ब्याज लगाता हूं तो दो बार में मेरा समय कितना होगा? अगर यही छह महीने बोला गया होता अगर आपने, तो छह छह महीने के गैप से दो बार आप लगाते बारह महीने में, और बारह मंथ का मतलब हो गया एक साल, तो एक साल आपका टोटल टाइम आता। अगर आप तीन महीने पर लगा रहे होते तो दो बार तीन महीने पर लगाने का मतलब हो गया भाई तीन महीने फिर तीन महीने, तो छह महीने हो गया, तो छह महीने आपका टोटल टाइम आता अगर तीन तीन महीने पर लगा रहे होते। अगर आप चार महीने पर interest compound कर रहे होते तो चार महीने के चार महीने के दो इंटरवल लेने का मतलब हो गया आठ महीने।
ठीक है, तो आप इस बात को समझिएगा कि यहाँ से अभी तक मैंने रेट नहीं बताई, आपके क्वेश्चन का आंसर क्या है, रेट पूछ रहा है भाई, ठीक है। लेकिन मैंने क्या बताया, मैंने को पहले पावर के बारे में बताया, मैंने आपको पावर बता रहा है कि दो बार interest compound हो रहा है। मैंने फिर से बोल रहा हूँ कि A equals to P one plus R upon hundred is to the power N। यहां पर एन टाइम नहीं है, एन टाइम नहीं है, एन है नंबर ऑफ टाइम्स, मतलब कितनी बार, कितनी बार आपने ब्याज लगाई है। अगर दो बार लगाई है तो यहां एन का वैल्यू दो होगा, चार बार लगाई है तो एन का वैल्यू चार होगा। आपको इससे मतलब नहीं है कि समय क्या दे रखा है, समय एक साल दे रखी है लेकिन मैं तीन महीने पे लगवाता हूं तो चार बार लगा लूंगा, नहीं लगूंगा, हाँ या ना, तो चार बार ब्याज लग जाएगी, तो यहां पर एन का वैल्यू क्या आएगा, चार आएगा, फिर एक साल नहीं आएगा। तो आप इसको समझिए बार, ऐसे ही यहां पर वही वही सीन है। तो ये पावर क्या बताती है, पावर स्क्वायर करने का मतलब क्या हो गया, दो बार ब्याज लगाना, क्यूब करने का मतलब क्या हो गया, तीन बार ब्याज लगाना, ठीक है। तो यहाँ स्क्वायर है तो interest दो बार compound हुआ होगा, और दो बार compound अगर ईयरली किया होगा, पर एनम किया होगा तो दो साल समय हो जाएगा। अगर आपने छह महीने पर किया होगा तो दो बार में छह छह महीने से एक साल समय हो जाएगा। तीन महीने पर किया होगा तो दो बार में तीन तीन महीने से छह महीने हो जाएगा, चार महीने से आठ महीने हो जाएगा, पांच महीने से दस महीने हो जाएगा, ठीक है। तो आप इस बात को समझिए। तो यहीं से तुम्हें क्या मिल गया, टाइम मिल गया। और हमारा देखो दो बार है, वार्षिक है, तो देखो समय कितना होगा, दो साल होगा, और दो साल ही सवाल ने दिया। यहां से तुम पता कर सकते हो कि सवाल में डाटा जो दे रखा है, क्वेश्चन में जो डाटा दे रखा है वो सही दे रखा है या गलत दे रखा है। अगर यहीं पर तीन वर्ष होता और यही क्वेश्चन का डाटा बोला गया होता तो समझ लो ये संभावित नहीं था, ये संभावित नहीं था, क्योंकि आप पच्चीस सौ को तीन साल में छत्तीस सौ बनाने के लिए रेट ऑफ interest आपको लॉग टेबल से निकाल के लेके आनी पड़ेगी। तो नॉर्मल रेट ऑफ interest अगर यूज करनी है तो उनके लिए आपके स्क्वायर और क्यूब ही आएंगे, ये बात फिक्स है कि जब भी रेशियो बनेगा वो स्क्वायर्स और क्यूब का ही बनेगा। अब देखो उधर, तो मेरा प्रिंसिपल स्टार्टिंग में अगर मैं बात करता हूं तो पी और अमाउंट की, तो यहां पहले पांच रहा होगा, फिर छह रहा होगा, इसी को तो करके लेके आए होंगे आप पच्चीस, फिर छत्तीस, बोलो हाँ। अरे इसकी तरह जब सॉल्व करोगे तो ऐसे ही तो इसको सॉल्व किया गया होगा, और जब किया हो गया तो प्रिंसिपल फाइव रहा होगा, अमाउंट सिक्स रहा होगा, तो यहाँ पांच से छह करने में interest कितना मिला मुझे, एक मिला, बोलिए हाँ। और अगर हाँ तो भाई पांच से छह करने में एक मिला interest, और कितने पर मिला, पांच पर मिला, और इंटू कितना, हंड्रेड, तो फाइव से कितनी बारी भैया, बीस बारी, तो ये बीस परसेंट रेट ऑफ interest आ गया। अच्छा अब एक और बात सुनो, अगर ये बीस परसेंट जो रेट ऑफ interest आया ये तुम्हारे compound करने पर डिपेंड करेगा। अगर तुमने छह महीने पर compound की होगी, जैसे मैंने अभी टाइम पर बताया ना कि दो बार interest लगाया गया होगा, आप compound कितने टाइम ड्यूरेशन के बात कर रहे हो, कितने इंटरवल ले रहे हो के, के बात कर रहे हो तुम, उसके अकॉर्डिंग तुम्हारा टोटल टाइम निकल के आएगा। ऐसे ही ये जो interest आएगी ये तुम्हारे काम compound करने के पीरियड के अकॉर्डिंग आएगी, उस इंटरवल के अकॉर्डिंग आएगी। अगर तुम compound कर रहे हो छह महीने पर तो ये ट्वेंटी परसेंट सिर्फ छह महीने की है। अगर तुम interest compound कर रहे हो एक साल पर तो ये बीस परसेंट एक साल की है। अगर तुम compound कर रहे हो तीन महीने पर तो ये बीस परसेंट तीन महीने का interest है। और अगर आपसे एनुअल पूछता है तो आप उसको कैलकुलेट कर लीजिएगा कि तीन महीने का बीस परसेंट तो पूरी एक साल मतलब बारह महीने, बारह महीने का हो जाएगा कितना, तीन चौके बारह, तो बीस चौके अस्सी, ठीक है, तो एट्टी परसेंट हो जाएगा। बात समझ में आई या नहीं आई? तो आप ये समझ गए होंगे, इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे, ये फंडा समझ गए होंगे। देखो वही तरीका है, सेम उसी तरीके से हमने क्वेश्चन अब भी सॉल्व किया है। शर्त बस इतनी थी कि यहाँ आप छोटे से बड़े की तरफ लेके जा रहे थे, यहाँ बड़े से छोटे की तरफ लेके आ रहे हैं, उतना ही करना है, कुछ ज्यादा चेंजेस नहीं किए हैं, कुछ भी चेंज नहीं हुआ है भाई साहब, सेम वही मेथड चल रहा है आपका interest और टाइम निकालने पर, और दोनों एक ही बार में निकल गए, ठीक है। अभी क्वेश्चन है अट्ठानवे सौ रुपए, ठीक है, तो प्रिंसिपल वाला कितना नाइनटी एट हंड्रेड, ठीक है, और अमाउंट कितना भाई सिक्सटीन थाउजेंड टू हंड्रेड, और उसको क्या चाहिए, दो साल का ही डाटा है, ठीक है भाई, दो साल का डाटा है, उसको रेट ऑफ interest चाहिए। फिर से वही क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है या नहीं? बहुत जल्दी से, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी, बहुत तेजी से प्रिंसिपल उठाओ, अमाउंट उठाओ, दोनों का रेशियो बनाओ, क्योंकि जिससे टाइम खराब ना हो। और दोनों का रेशियो देखो बड़े प्यार से बन गया भाई, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गए। यहां पर अट्ठानवे नाइनटी एट को कैंसिल आउट कर दो भाई, किससे, दो से, कितनी बार फोर्टी नाइन, इसको कैंसिल आउट कर दो भाई दो से, कितना एट्टी वन। अब देखो नंबर देखे, रेशियो जैसे ही आएगा वो या तो स्क्वायर आएगा या क्यूब आएगा या पावर फोर आएगा, डिपेंड करता है कि आपको क्या शो हो रहा है, ठीक है। क्वेश्चन में डाटा किसका दे रखा है। फोर्टी नाइन को क्या लिखोगे भाई सेवन स्क्वायर, और एट्टी वन को क्या लिखोगे भाई नाइन स्क्वायर। अब मुझे बताओ, स्क्वायर ने बताया interest दो बार compound हुआ, ईयरली हुआ, तो सिंपल सी बात है क्या कि दो साल समय हो गया, ठीक है। अब यहीं पर अगर छह महीने पे हुआ तो समय एक साल हो गया। अब रेट चाहिए आपको, तो रेट भैया सेवन से कितने रुपए बनाए गए होंगे, नाइन बनाए गए होंगे। कितना आपको interest मिला होगा, दो मिला होगा। अरे बोलो, तो दो रुपए का interest मिला होगा, कितने पर मिला होगा, सात पर मिला होगा, सात पर, और इंटू कितना भैया सौ। तो ये हो गया आपका आंसर कितना, दो सौ बटे सात आपका आंसर ए हो गया, अट्ठाईस सही चार बटे सात, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया होगा। अब इतनी बात समझ में आ गई। अब यहां पर ये रेट ऑफ interest, फिर से मैं बोल रहा हूं, ये टू हंड्रेड अपॉन सेवन किस पर डिपेंड करेगी, ये रेट ऑफ interest जो भी आएगी वो रेट ऑफ interest तुम्हारे compound करने के उस इंटरवल, उस टाइम पीरियड की आएगी, जितने टाइम पीरियड पर आप इंटरवल पर compound कर रहे हो क्या interest. क्लियर है? अभी बात करते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर।
किस वर्ष वार्षिक दर से बहत्तर सौ रुपए एक वर्ष बाद अट्ठानवे सौ हो जाएंगे, जबकि ब्याज छमाही संयोजित। अब देखिए यहां पर interest छमाही संयोजित होगी भैया, हाफ ईयरली compound होना शुरू हो गई interest, ठीक है। तो interest is held half yearly, ब्याज छमाही लगाई जा रही है। चलो भाई ठीक है, मेरा प्रिंसिपल पकड़ लो, कितना भाई बहत्तर सौ, अमाउंट कितना भाई अट्ठानवे सौ, ठीक है। रेशियो कितना भाई, सेम वही काम करना है हम लोगों को, तो दो जीरो से दो जीरो, यहाँ दो से डिवाइड और कर दो भैया, तो ये थर्टी सिक्स और ये फोर्टी नाइन हो गया होगा। स्क्वायर दिखाई दे रहे हैं, तो ये किसका स्क्वायर सिक्स का, और ये किसका स्क्वायर भाई सेवन का स्क्वायर, ठीक है। स्क्वायर ने बताया दो बार ब्याज लगाया गया होगा, और देखो दो बार ब्याज लगा रहे हो कितने महीने पर, छह महीने पर, हाफ ईयरली लगा रहे हो तो समय कितना आएगा एक साल। और देखो क्वेश्चन ने दिया भी कितना है एक साल, अरे हाँ या ना, क्वेश्चन ने दिया भी कितना है एक साल ही दिया है। आप इन बातों को समझो, आपको सारी चीजें लिंक नजर आएंगी। आप क्वेश्चन को बता सकते हो कि क्वेश्चन का डेटा जो दे रखा है वो गलत दे रखा है या सही दे रखा है, क्वेश्चन में जो आंकड़े दे रखे हैं वो पर्याप्त हैं, सफिशियंट हैं या इनसफिशियंट है। आप इन बातों पर भी गौर कर सकते हो अगर आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आता है तो, ठीक है। दो बार ब्याज लगाया गया, दो बार में छपाई लगा रहे हो, कितना समय बनेगा एक साल बनेगा, छह महीने, छह महीने, दो बार एक साल, बोलो हाँ या ना। तो एक साल का डाटा हो गया। अब देखो रेट ऑफ interest चाहिए मुझे, कैसी रेट ऑफ interest चाहिए, वार्षिक चाहिए भाई, एनुअल रेट ऑफ interest चाहिए मुझे, ठीक है। तो एनुअल चाहिए, लेकिन यहां से कौन सी निकल कर आएगी मुझे बताओ, क्योंकि आपने interest compound किया हाफ ईयरली, तो रेट ऑफ interest भी जो निकल कर आएगी वो हाफ ईयरली ही निकल के आएगी, छह महीने की निकल कर आएगी। अब बताओ यहां पर रेट कितनी मिली भाई मुझे, interest एक मिली, कितने पर मिली, छह पर, और इंटू कितना, हंड्रेड। अरे हाँ या ना, हाँ। तो ये हो गई भाई पचास बटे तीन प्रतिशत आपकी रेट ऑफ interest. क्लियर है, टू से कैंसिल आउट कर दीजिएगा। अब बात आती है यहां पर ये जो आई है ये छह महीने की आई है, कितने महीने की है भैया, छह महीने की है, ठीक है। मुझे चाहिए कितने की, एक साल की, वार्षिक एनुअल रेट ऑफ interest चाहिए मुझे। और एनुअल कैसे निकालूंगा मैं, तो छह महीने का इतना है तो पूरे साल का कितना होगा, डबल कर दो। तो भाई वार्षिक जो होगी, एनुअल रेट ऑफ interest जो होगी वो क्या होगी, fifty upon three into two, तो हंड्रेड अपॉन थ्री हो जाएगा। और हंड्रेड अपॉन थ्री क्या होता है, तैतीस सही एक बटे तीन, thirty three whole number one by three percent, हाँ या ना। तो भाई ये आपका एनुअल रेट ऑफ interest निकल कर आएगा क्या, fifty upon three into two, तो ये हो जाएगा हंड्रेड अपॉन थ्री, और हंड्रेड को थ्री से डिवाइड करोगे तो क्या निकल कर आएगा, thirty three whole number one by three percent. Clear है, इतना सा बस। तो वही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं आप लोगों को कि ये जो कभी भी फॉर्मेट बनता है ये उसके अकॉर्डिंग बनता है जितने टाइम पीरियड के लिए, जिस इंटरवल के लिए, जितने समय के लिए आप ब्याज लगा रहे हो। छह महीने बाद तो ये छह महीने का डाटा, तीन महीने बाद तो ये तीन महीने का डाटा, ये जब भी समय बताएगा वो तीन महीने का बताएगा, तीन महीने के अकॉर्डिंग बताएगा। जब भी आपका रेट बताएगा वो तीन महीने के अकॉर्डिंग बताएगा। अगर तीन महीने पर interest compound हुआ है, जैसे इस क्वेश्चन में छह महीने पर हुआ है, तो यहाँ ये जो डाटा बताया इसने सबको छह महीने का बताया। यहाँ दो बार ब्याज लगाई गई जाएगी तो छह छह महीने के पे रेट आएगी वो छह महीने की आएगी। साल की चाहिए तो डबल कर दो, डबल कर दिया, आंसर आ गया। क्लियर है? स्क्रीनशॉट ले लो, अच्छा क्वेश्चन है, समझ में आ गया होगा बेहतर तरीके से। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अब देखिए क्वेश्चन क्या है भाई, अगला क्वेश्चन तो रेट और टाइम का फर्क समझ गए होंगे आप, ठीक है। अभी है क्वेश्चन, कोई धन चक्रवृद्धि ब्याज की किसी दर से चार वर्ष में तीन गुना हो जाता है, ठीक है जी, तो कितने वर्ष में स्वयं का सत्ताईस गुना हो जाएगा। अब देखो मैंने आपको ध्यान हो तो स्टार्टिंग में पहली वीडियो में प्रिंसिपल और अमाउंट को समझाने की कोशिश की थी कि अगर 20% रेट ऑफ interest हुआ तो इसका मतलब हो गया एक बटे पांच, तो प्रिंसिपल पांच रहा होगा और ये अमाउंट छह रहा होगा। उसके बाद मैंने बोला था कि अगली बार जब भी interest compound होगा तो वो इस वाले प्रिंसिपल, अ, अमाउंट पर compound होगा, हाँ या ना, क्योंकि जो अमाउंट आया होगा वो नेक्स्ट ईयर के लिए किसका काम करेगा, प्रिंसिपल का, क्योंकि compound interest का आ, आ, फ, फ, या, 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 या। क्योंकि compound interest का आपका फॉर्मेट ही क्या है कि पहले प्रिंसिपल पर, दूसरी बार किस पर, अमाउंट पर, फिर किस पर, अगले अमाउंट पर, फिर किस पर, अगले अमाउंट पर, तो सक्सेसिव इंक्रीज होती है सीआई, ठीक है। तो यहां पर अब ये प्रिंसिपल का काम करेगा और ये अमाउंट का काम करेगा, तो ये कितना रहेगा, फाइव रहेगा और ये रहेगा सिक्स। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि जो ये अमाउंट इस अमाउंट के साथ टाइम ड्यूरेशन के गैप के साथ जो रेशियो बनाएगा, वही रेशियो उसी टाइम ड्यूरेशन के लिए उससे पहले वाले प्रिंसिपल का इस वाले अमाउंट के साथ रहा होगा। सेम इससे आगे जाओगे, अगर ए थ्री करते हो तो ये वाला प्रिंसिपल रहा होगा इसके लिए, तो ये फाइव रहेगा और ये कितना रहेगा, सिक्स रहेगा। और अगर आप चाहो ना तो ये तीनों बार का डाटा अगर बनाते हो तो देखो कंबाइंड अगर करते हो तो बहुत प्यार से यहाँ पर कंबाइंड रेशियो बनाते हो तो सारी चीजें ना आपको नजर आएंगी। जो लोग आपको जितने भी तरीके पड़े होंगे ना वो सारा डाटा यहाँ पे देखने को मिलेगा तुम्हें। अब देखो उधर प्रिंसिपल 125, क्या बिना क्यूब किए आया? अरे हाँ या ना, आप वैसे बोलते हो कि भाई पांच का क्यूब कर लो, तीन बार का डाटा बनाना है, तो देखो तीन बार का ही बनाया, अपने आप ही 125 आया। यहां पर ये मल्टीप्लाई कर लो भाई, तीस पंजे 150, बोलो हाँ या ना। यहां मल्टीप्लाई कर लो छत्तीस पंजे 180 और यहां मल्टीप्लाई कर लो 216। और देखो अगर तुम चाहो तो देखो 125 पर एक बटे पांच ब्याज लगाओगे कितनी हो जाएगी? 25, और बढ़ के अमाउंट कितना हो जाएगा? 150। अब 150 पर एक बटे पांच ब्याज लगाओगे तो इसमें 5 का बाकी कितनी आएगी? 30, और 30 बढ़ाकर कितनी हो जाएगी? 180। और हैवी गैप कितने का? 30 का ही है, 150 और 30 का गैप 180। तो पहले से ही खुद ही बनकर आ रहा है डाटा, तो यहां से तुम पहले साल का ब्याज, दूसरे साल का ब्याज, सी आई एस आई के बीच में डिफरेंस सब कुछ निकाल सकते हो अगर आप निकालना चाहो तो इस तरीके से भी। लेकिन मैं जनरली क्या है कि यहां पर इसको कंबाइंड रेशियो बनाने में आपको क्या लग जाएगा? टाइम लग जाएगा, और टाइम लग जाएगा उसकी वजह से नहीं, ये बहुत प्यारा मेथड है। अगर सीआई को अच्छे से समझना हो ना, उसकी पूरी बेसिक्स जाननी हो ना, तो आप इसको समझिएगा। ये समझ गए तो अब देखो 180 पे डिवाइड आपका एक बटे पांच लगाया गया होगा, तो 180 का वन फिफ्थ कितना होता है भाई? 36 होता है, और 36 ऐड करोगे वन ट्वेंटी, वन एट्टी में तो 216 हो जाएगा, 216 हो जाएगा 180 में 36 जोड़ने पर। तो देखो पहले साल ब्याज 25, देखो कितना बढ़ी, 5 बढ़ी। दूसरे साल ब्याज 36, कितना बढ़ी, 6 बढ़ी। और अगर हम डाटा बनाते हैं यहीं पर 5 6 25 36 125 216, मैं पूरी सीआई तो मैं एक ही वीडियो में यहीं पर दोबारा से रिवाइज कर रहा हूं। अब मुझे बताओ पहली बार ब्याज कितना मिला? 25 है जी 25। दूसरी बार ब्याज कितना मिला? 5 बढ़कर 30, तो देखो 25 और 5 30, बोलो हाँ या ना। तीसरी बार ब्याज कितना मिला? छत्तीस, छत्तीस तो मिल रहा है, ये तो यहां से मिल रहा है रेशियो से, ठीक है। लेकिन हम अगर ब्याज से निकालते हैं तो कैसे मिला होगा? 30 और 6 36, 30 और 6 36, बोलो हाँ। और ये सारी बातें, ये सारा डाटा यहां पर इस तरीके से समाहित हो जाता है, तो बस उसी को समझना होता है। अब ये बोल रहा है कि मैं क्या कहते हैं, कोई भी धन है, कोई भी एक अमाउंट है, वो 3 साल में अपने, आ, 4 साल में अपने आप का 3 टाइम्स हो जाता है, ठीक है। अब वहीं पर वो पूछ रहा है कि 27 टाइम्स कितने समय में होगा। तो मुझे एक बात बताओ, कोई भी प्रिंसिपल रहा होगा, सपोज करो एक, वो एक अमाउंट बन गया कितने साल बाद? 4 साल बाद, और वो कितना बन गया? 3 गुना बन गया। तो इससे क्या सीखने को मिल रहा है? इससे सीखने को मिल रहा है कि यहां गैप कितने साल का है? 4 साल का। तो अगले 4 साल के लिए इसको क्या बनाओ? प्रिंसिपल, और अगले वाले अमाउंट को क्या बनाओ? अमाउंट बनाओ। तो अगर ये प्रिंसिपल का काम करेगा तो रेशियो 1 रहेगा और ये कितना रहेगा? 3 रहेगा। बोलिए हाँ या ना। अब आप कहेंगे मैं इससे भी बेहतर एक तरीका और बताऊंगा जिसमें आप चुटकियों में 2 सेकंड में सॉल्व कर लोगे, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा पहले बेसिक बताना चाह रहा हूं, ठीक है, जिससे आप अभी और क्वेश्चंस आएंगे जो गुनागुनी पर बेस्ड नहीं होंगे, लेकिन क्वेश्चन होगा 4 साल में मान लो कोई धन 9000 हो गया, ठीक है, और अगले 4 साल बाद मतलब 8 साल बाद वही धन जो है वो 12000 हो गया, तो बताइए प्रिंसिपल क्या आता है? ऐसे क्वेश्चन आएंगे चार चार साल के गैप पे, आठ साल के गैप पे, जो भी है क्वेश्चन बनेगा। तो उन क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे? उनको यहीं से सॉल्व करेंगे। अब अगली बार तुम अगले चार साल लोगे बेटा तो ये फिर से तीन गुना हो जाएगा, तो आप बोल सकते हो पहले तीन गुना हुआ, अब ये तीन गुना हो जाएगा तो कितना बन जाएगा नौ, अब ये तीन गुना हो जाएगा तो कितना बन जाएगा सत्ताईस, और देखो बन गया एक सत्ताईस बन गया। कितने साल के गैप पर? चार साल, चार साल, चार साल, बारह साल उत्तर आ गया। आंसर तो बारह साल आ गया, लेकिन हमें ऐसे नहीं करना है, हमें करना है बड़े भैया ऐसे। मैं समझाता हूं कैसे, तो थोड़ा सा मैं इसको रफ कर लूं, ठीक है जी। अब देखो उधर करना कैसे है, आप इन गुनागुनी को पकड़ो, किसको पकड़ो? आप इन गुनागुनी को पकड़ो, ठीक है, सिर्फ गुना वाले टर्म्स को पकड़ो, ठीक है। कितना अमाउंट बन रहा है, कितने टाइम्स अमाउंट बन रहा है, तो पहले बन रहा है तीन गुना और दोबारा में उसको चाहिए सत्ताईस गुना। इनको ना एक ही नंबर की पावर बना दो, जैसा कि हम पावर पावर खेल रहे हैं ना कि भैया दो बार का डाटा बनाने के लिए स्क्वायर कर दो, तीन बार का डाटा बनाने के लिए क्यूब कर दो। जैसे हम पावर पावर खेल रहे हैं तो यहां पर इसको पावर बना दो, भाई ये तीन की पावर एक रहा होगा और ये क्या रहा होगा सत्ताईस, तीन की पावर तीन रहा होगा। पावर नंबर एक ही के, मतलब एक ही नंबर के पावर होने चाहिए, ठीक है। तो ये थ्री की पावर वन रहा होगा और ये थ्री की पावर थ्री रहा होगा, हाँ जी बिल्कुल रहा होगा। अब पावर क्या बताती है कि ब्याज कितनी बार लगाया गया है, तो एक बार ब्याज लगाया गया है। सत्ताईस गुना करने के लिए ब्याज कितनी बार लगाया जाएगा? तीन बार लगाया जाएगा। दोबारा से सुन लो, पावर बताती है कि ब्याज कितनी बार लगाया गया है, बेसिक। तो भैया पावर एक बता रही है कि ब्याज एक बार लगाया गया है, और पावर तीन बता रही है कि ब्याज तीन बार लगाया गया है। चलो भाई ठीक है, एक बार ब्याज लगाने के लिए उसने कितने साल लिए? चार साल। मतलब वो वार्षिक छमाही तिमाही नहीं लगा रहा, वो लगा रहा है भाई एक बार ब्याज लगा रहा है कितने साल में? चार साल में, ठीक है। अभी मुझे ब्याज कितनी बार लगानी है? तीन बार लगानी है। तो मुझे बताओ एक बार ब्याज मैं चार साल में लगाता हूं तो तीन बार कब लगाऊंगा? तो अगले चार साल बाद लगाऊंगा दूसरी बार, फिर अगले चार साल बाद लगाऊंगा तीन तीसरी बार, तो चार चार साल के गैप पर लगाऊंगा। तो एक यूनिट का वैल्यू चार है, तीन यूनिट का वैल्यू निकालना है, तो तीन यूनिट का वैल्यू कितना होगा भाई? फोर, अपॉन में कौन आएगा? वन, और इंटू कितना होगा? थ्री, तो ये कितना हो जाएगा? चार तिया बारह साल। आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है। कुछ नहीं करना, सिर्फ गुना को पकड़ना है, और गुना को पकड़ने के बाद में पावर क्या बताएगी कि कितनी बार ब्याज लगाया गया है। तो पावर एक है तो एक बार ब्याज लगाया गया है, पावर तीन है तो मतलब तीन बार ब्याज लगाया गया है। एक बार ब्याज लगाया गया चार साल में, तीन बार ब्याज लगाया जाएगा बारह साल में। इस बात को आप ओरल सॉल्व कर सकते हो, इसके लिए पेन और कॉपी की जरूरत नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन अच्छा लगा हो, फॉर्मेट समझ में आया हो वो और ये दोनों, तो भाई क्या करो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, और अपना काम करते रहो साथ के साथ। दो सेकंड का पॉज लेके शेयर कर दो अगर अच्छी लग रही है तो। कोई धन छह वर्ष में स्वयं का चार गुना हो जाता है, तो कितने वर्ष में आठ गुना हो जाएगा? मैंने क्या बोला, गुना गुनी पकड़ लो, तो पहले चार गुना फिर आठ गुना, तो भाई ये गुना वाला फॉर्मेट पकड़ लिया। चार गुने को क्या लिखोगे भाई, तो दो की पावर दो, आठ गुने को क्या लिखोगे भाई? दो की पावर तीन। लिख लिया। नंबर एक ही, बेस एक ही होना चाहिए, सेम बेस होना चाहिए, पावर कितनी भी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहां से क्या पता चल रहा है कि ब्याज दो बार लगाया गया है, तो दो बार ब्याज जो लगाया गया है वो कितने साल में लगाया गया है भाई? छह साल में। कितने साल में लगाया गया है भाई? छह साल में। तो छह साल में लगाया गया है, ठीक है। तो दो बार का ब्याज हो गया छह साल, ठीक है। मुझे ब्याज कितनी बार लगाना है? तीन बार लगाना भाई। और तीन बार लगाने का मतलब क्या हो गया? सिक्स, और अपॉन में कौन आएगा? टू इंटू कितना? थ्री। तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो, दो बार छह साल, एक बार तीन साल, कितनी बार लगाना है? तीन बार। तो तीन बार कितने साल? नौ साल। अरे कितने साल? नौ साल। तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना हो गया? नाइन ईयर हो गया। यहाँ टू से थ्री, सिक्स को कैंसिल कर दो थ्री टाइम्स, और थ्री इंटू थ्री कितना हो जाएगा भाई? नाइन हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर नाइन ईयर हो गया। कितना क्वेश्चन है, कितने सेकंड का क्वेश्चन है, ईमानदारी से बताना, आप खुद ही बताओ, कमेंट में लिख के बताओ कि ये कितने सेकंड का क्वेश्चन होगा अगर आप करते हो तो। और अगर आप थोड़ा सा भी दिमाग लगाते हो तो ओरल देखो, चार दो की पावर दो, आठ दो की पावर तीन, तो दो बार ब्याज छह साल में, एक बार ब्याज तीन साल में, तीन बार नौ साल में, हो गया सवाल। ओरल कर पाओगे दो तीन सेकंड के अंदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, एक और ऐसा ही। कोई धन बारह वर्षों में स्वयं का सत्ताईस गुना, तो कितने वर्षों में इक्यासी गुना। मैंने क्या बोला, किसको पकड़ना है? गुना गुनी ट्वेंटी सेवन टाइम्स है। तो भाई ट्वेल्व ईयर्स में ट्वेंटी सेवन टाइम्स हो रहा है, और कितने ईयर्स में एट्टी वन टाइम्स होगा। तो ट्वेंटी सेवन और एट्टी वन दोनों पकड़ लिए। ये क्या रहा होगा? Three to the power three. ये क्या रहा होगा? Three to the power four. हाँ या ना? अब देखो तीन बार ब्याज कितने साल में लग रहा है? बारह साल में। एक बार ब्याज कितने साल में लगा होगा? तीन बार लग रहा है बारह साल में, तो एक बार लग रहा होगा चार साल में। और मुझे कितनी बार लगाना भाई? चार बार। तो चार बार मैं कितने साल में लगाऊंगा? चार इंटू चार, सोलह साल में। कितना बड़ा क्वेश्चन है। क्या करना है? कुछ नहीं करना, तसल्ली से उड़ाओगे ऐसे क्वेश्चंस को, ठीक है। अब देखो हमारा अगला क्वेश्चन क्या है कि कोई धन तीन वर्ष बाद पैंतालीस सौ रुपए हो जाता है। अब यहाँ गुना गुनी नहीं बोला, लेकिन पैंतालीस सौ रुपए हो रहे हैं, रेशियो तो फिर भी बनता है, और रेशियो को ही तो गुना गुनी बोलते हैं। और छह वर्ष बाद सड़सठ सौ पचास हो रहा है। चलो भाई ठीक है, कोई प्रिंसिपल था, तीन साल का इंटरवल लिया और तीन साल के इंटरवल बाद एक अमाउंट बन गया और वो कितना हो गया भाई? फोर्टी फाइव हंड्रेड हो गया, ठीक है। उसने फिर छह साल का इंटरेस्ट टोटल यहां से छह साल बाद उसका वैल्यू कितना हो गया? छह हजार सात सौ पचास हो गया, एक और नया अमाउंट, ठीक है। लेकिन इस बात को समझिएगा ध्यान से, यहां से छह साल लग रहे हैं, यहां से तीन साल है, लेकिन यहां से यहां तक कितने साल का गैप रहा होगा? तीन साल का ही गैप रहा होगा भाई, क्योंकि तीन साल तीन साल टोटल छह साल, तो ये छह साल का गैप मेंटेन हो गया आपका, तीन साल तीन साल। अब देखो उधर इन दोनों केसेस में देखो तीन तीन साल का गैप है, मतलब ये अमाउंट रहा होगा तो इसके लिए प्रिंसिपल ये नहीं रहा होगा, इसके लिए प्रिंसिपल ये रहा होगा, क्योंकि इसको निकालने के लिए interest इस पर लगाया गया होगा और इसको निकालने के लिए interest इस पर लगाया होगा, तो इसका इनडायरेक्टली प्रिंसिपल ये है, ठीक है, इसका इनडायरेक्टली प्रिंसिपल क्या है, ये है। वैसे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग प्रिंसिपल ये है, लेकिन इसके लिए प्रिंसिपल ये है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में रेशियो ले लो, तो ये रेशियो क्या आ गया भाई, तो कैंसिल आउट कर दो, बाईस साढ़े बाईस, ठीक है, जीरो से जीरो, ठीक है भाई। अब आपका ये दो बार और ये तीन बार, 225 से, ठीक है, 225 से ये दो बार और ये तीन बार, तो दो अनुपात तीन आपका इनका रेशियो आ गया होगा। अब देखो उधर अमाउंट कितना रहेगा, तीन रहेगा, प्रिंसिपल कितना रहेगा, दो रहेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में जहां यहां पर समझाया था, यहां मैंने आपको समझाया था कि भाई प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो एक से तीन हो गया, तो अगली बार भी ये एक रहेगा और ये तीन रहेगा, हाँ या ना। तो अगर ये तीन है, ये एक है, तो ये अमाउंट फिर से क्या बनेगा, तीन, और ये प्रिंसिपल क्या बनेगा, एक। क्लियर है? तो ऐसे ही वहां पे करेंगे हम, ऐसे ही यहां पर रहा होगा आपका रेशियो, तो इस अमाउंट को तीन और प्रिंसिपल को दो बोल रहे हो आप, इसके लिए प्रिंसिपल हुआ या नहीं? तो ऐसे ही ये क्या रहा होगा भाई, तीन रहा होगा, और ये क्या रहा होगा, दो रहा होगा। तो इन प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो भी क्या रहा होगा, दो रेशियो तीन ही रहा होगा, क्योंकि यहाँ प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो दो रेशियो थ्री हो रहा है। भाई इसके लिए तो ये प्रिंसिपल ही है ना, तो ये रेशियो टू रेशियो थ्री है, तो इनका भी रेशियो टू रेशियो थ्री रहा होगा। और मुझे प्रिंसिपल चाहिए टू का वैल्यू, तो थ्री का वैल्यू कितना होगा भाई, फोर्टी फाइव हंड्रेड है ना, ये फोर्टी फाइव हंड्रेड ही तो है। तो यहाँ से टू का वैल्यू निकाल लो, तो टू का वैल्यू कितना होगा भाई, थ्री से ये पंद्रह बारी, पंद्रह इंटू दो कितना हो गया भाई, तीस, और ये पीछे वाले दो जीरो ऐसे ही लगा दो, तो तीन हजार इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। कितना बड़ा क्वेश्चन है मुझे बताइए। सिर्फ आपने एक रेशियो लिया, उसी रेशियो से सिर्फ सीधा सीधा क्वेश्चन सॉल्व कर दिया। Three unit forty five hundred, two hundred, two unit equals to three thousand rupees. कर पाओगे ये क्वेश्चन? और अगर कर पाते हो तो चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। और अगला क्वेश्चन क्या है भाई, दो वर्ष में छह हजार और चार वर्ष में नौ हजार रुपये हो गया। तो देखो प्रिंसिपल दो साल बाद छह हजार हो गया, ठीक है, कितने साल का गैप है, दो साल का। और यहां से चार साल बाद नौ हजार हो गया। यहां से यहां तक कितने साल का गैप होगा, फिर से दो साल का ही गैप होगा। बोलो हाँ या ना। सेम टाइम ड्यूरेशन है और सेम टाइम ड्यूरेशन का गैप है और सेम टाइम ड्यूरेशन का गैप है, तो रेट ऑफ interest सेम ही रही होगी उस टाइम ड्यूरेशन के लिए। साथ के साथ क्या रहा होगा, आपका रेशियो सेम रहेगा। और इनका रेशियो अगर मैं बनाता हूं तो दो हजार, तीन हजार, तीन हजार से कैंसिल आउट कर दो भाई, दो बारी और ये तीन बारी, अरे फिर से भी दो और पांच तीन ही आया पिछले क्वेश्चन की तरह। तो भाई ये भी क्या रहा होगा दो और ये क्या रहा होगा तीन, और तीन का वैल्यू कितना बेटा छह हजार, एक का वैल्यू कितना भाई, तो यहाँ कितने का गुणा हुआ होगा दो हजार का, तो दो का वैल्यू कितना भाई चार हजार। बोलो हाँ।
तो ये रहा क्वेश्चन का आंसर। तो ये कितना टाइम लगेगा भाई इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में? मैक्सिमम पांच सेकंड, सात सेकंड, दस सेकंड, इससे ज्यादा तो नहीं लगने वाला। समझ पाए हाँ या ना? कर पाओगे ऐसे क्वेश्चन आसानी से, तसल्ली से? वही कॉन्सेप्ट चल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन है कि कोई धन राशि निश्चित दर से दो वर्ष बाद छत्तीस हजार हो जाता है और चार वर्ष बाद इक्यासी हजार हो जाता है, तो धन क्या है, ब्याज की दर क्या है? तो यहाँ प्रिंसिपल निकाल लीजिएगा रेशियो बना के से, ठीक है, और उसी प्रिंसिपल और अमाउंट के बीच में क्या बना लीजिएगा, रेशियो। जैसे रेट निकाली हमने पिछली क्वेश्चंस में, तो वैसे रेट निकाल लीजिएगा। तो उम्मीद है कि इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट में लिख कर देंगे, ठीक है। और अगर आप इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट में देते हैं मुझे, तो मुझे समझ में आ जाएगा कि आपको दोनों कॉन्सेप्ट समझ में आ गए, टाइम और रेट वाला भी और साथ के साथ ये आपका गुना गुनी वाला भी, दोनों क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। दोनों कॉन्सेप्ट अगर आपको समझ में आ गए होंगे तो आप कमेंट कर ही देंगे, और अगर नहीं कर पाते हैं तो आप कमेंट में ये लिख कर जरूर दीजिएगा कि सर नहीं आया, क्योंकि मैं अगली वीडियो में इस क्वेश्चन को लेके आ जाऊंगा। जिससे तब तक के लिए हम आपसे विराम चाहते हैं और मिलेंगे आपसे हम अपनी अगली वीडियो में। और अगली वीडियो का सुन तो जाओ पहले कि मैं अगली वीडियो में क्या लेके आने वाला हूं। अगली वीडियो में मैं सीआई से जितने भी क्वेश्चंस, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस प्री में और मेंस में पूछे गए हैं, तो मैं पूरी सीआई का एक ओवरऑल वीडियो में फिर से रिवीजन लेके आऊंगा, जिसमें मैं हर तरह के क्वेश्चन रखूंगा और सारे के सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चंस होंगे जो एग्जाम में पूछे गए हैं। तो अगली वीडियो में हम इन्हें लेकर मिलेंगे आपसे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।